Hi everyone, there are 5000 stocks in the market. अब यहाँ पे प्रॉब्लम है कि कौन से stocks में इन्वेस्ट करना है, क्यों करना है, या कौन से stocks में ट्रेड करना है। मेरे को ये मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल पे यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 50,000 पीपल है, उन्हें हमेशा एक क्वेश्चन किया, how do you find a stock. Today will discuss a method जिसे हम बहुत आसानी से कुछ stocks ढूंढ सकते हैं। तो अब मैं आपको एक छोटी सी टर्म जो आपने सबने कॉलेज स्कूल में सुना होगा, अल्फा एंड बीटा, मैं उस दोनों टर्म्स को यूज़ करूंगा and I will find a stocks for you. हम लोग टिकर टेप का यूज़ करेंगे। तो ticker tape is a platform, ticker tape, जहाँ पे हमें ये stocks मिलेंगे। तो वहाँ पे हम फिल्टर्स को रन करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कैसे टिकर टेप पे मल्टीपल फिल्टर्स को रन किया जा सकता है और वो आपको हेल्प करेंगे to find the stocks. So end तक देखना एंड आपको काफ़ी चीज़ें मिलेंगी अब। So let me open ticker tape. सबसे पहले मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ टिकर टेप डॉट इन। मैंने ये प्लेटफॉर्म ओपन किया। This is a free platform only. अगर आपको ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो आप इसके लिए पे कर सकते हैं, दैट्स अ योर कॉल। अब यहाँ पे मैंने ओपन किया, यहाँ पे देखिए नेविगेशन में स्टॉक स्क्रीनर है। अब आप ओपन करते हो तो यहाँ पे देखिए 4500 प्लस stocks हैं। तो गाइस 4500 प्लस stocks. अब यहाँ पे बात आती है कि मैं कौन से stocks में इन्वेस्ट करूं और क्यों। अब 4500 प्लस stocks हैं, कौन से stocks में इन्वेस्ट करना है, कैसे ट्रेड करना है, उस पर बात करते हैं। तो अब वापस चलते हैं टिकर टेप पे ध्यान से। अब मैं दो टर्म्स यूज करने जा रहा हूं। The first is alpha and the second is beta. अब बात करते हैं alpha. Guys, alpha will tell you कि हमारे stocks ने या हमारे स्टॉक या हमारे ओवरऑल पोर्टफोलियो ने मार्केट को कितने परसेंट से बीट किया। आप मेरी बात ध्यान से समझना, हम लोग ट्रेड क्यों करते हैं? हम लोग इसलिए ट्रेड करते हैं जो मार्केट है उसको बीट कर पाए। निफ्टी 50 देखिए, बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड हाउसेस, वो जितने भी फंड मैनेजर था उनका टारगेट एक ही होता है, they want to beat the market. Since inception market has given 12% return. तो हमें हमारा जो गोल होता है उसको बीट करना है ओवरऑल। अब अल्फा हमें ये बताता है हमारा स्टॉक या फिर हमारा पोर्टफोलियो, हमारा स्टॉक या हमारा पोर्टफोलियो मार्केट को कितने परसेंटेज से बीट कर रहा है या फिर कितने परसेंटेज से मार्केट हमें बीट कर रही है। अब या तो अल्फा पॉजिटिव हो सकता है या नेगेटिव। इसका मतलब क्या है? अगर अल्फा पॉजिटिव है मींस हमारे स्टॉक ने मार्केट को बीट कर दिया। For example Nifty 50 is a market जो लास्ट ईयर गई 10% ऊपर और हमारा स्टॉक चला गया 20% ऊपर। इसका मतलब हमारे स्टॉक ने मार्केट को बीट किया 10% से, तो अल्फा हो गया 10।
अगर निफ्टी टेन परसेंट ऊपर गई और मेरा स्टॉक चला गया थर्टी परसेंट ऊपर, तो इसका मतलब मैंने मार्केट को बीट किया ट्वेंटी परसेंट से, अल्फा हो गया ट्वेंटी। इसका ऑपोजिट केस, अगर मार्केट टेन परसेंट ऊपर गई और मेरा स्टॉक जीरो परसेंट ऊपर गया, इसका मतलब अल्फा हो गया माइनस टेन। तो हमें ऐसे stocks में इन्वेस्ट करना है, ट्रेड करना बेसिकली जिसके अंदर अल्फा पॉजिटिव है। सेकंड, बीटा, रोज स्टॉक ऊपर नीचे जाता है। कभी आप देखो विप्रो 387 पे, कभी 390 पे, रोज अप डाउन होती है स्टॉक की, उसको बोलते हैं वॉलेटिलिटी ऑफ द स्टॉक। उसको कौन मेजर करता है, जो वो मूवमेंट है उसको कौन मेजर करता है, उसको मेजर करेगा बीटा। अब मैं बीटा समझाता हूं होता क्या है। For all the beginners it's going to be in a simple layman term कि जितना ज्यादा बीटा होगा उतना रिस्की होगा। फॉर एग्जाम्पल इसके एक रेंज है, मैं एग्जाम्पल के मेटाफरिकली यूज कर रहा हूं, जीरो से लेके थ्री के बीच में। तो आपको ऐसे stocks लेना जिसका बीटा जीरो से वन है, मींस अगर, अगर मार्केट वन परसेंट गिरे तो मेरा स्टॉक उससे कम गिरे, तो बीटा हमारा हो गया जीरो से वन। अब इसका मतलब क्या, मार्केट वन परसेंट ऊपर गई और मेरा स्टॉक भी वन परसेंट ऊपर गया, इसका मतलब बीटा वन। मार्केट वन परसेंट ऊपर गई, मेरा स्टॉक टू परसेंट ऊपर गया, means beta two. Market one percent ऊपर गई, मेरा स्टॉक थ्री परसेंट ऊपर गया, इसका मतलब बीटा थ्री। लेकिन इसका ऑपोजिट सोचिए, अगर बीटा थ्री हुआ और मार्केट वन परसेंट गिर गई तो मेरा स्टॉक भी थ्री परसेंट गिर जाएगा। So for that reason will trade in a stock जिसका बीटा जीरो से वन है। Let's find out. अब यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ टिकर टेप, यहाँ पे देखिए फोर्टी फाइव हंड्रेड stocks हैं। अब इनमें से फिल्टर आउट करना है। देखिए मैं यहाँ पे पीई रेशियो हटा रहा हूँ, मैं यहाँ पे सबसे पहले क्लिक करूंगा ऐड फिल्टर पे। जब मैंने ऐड फिल्टर पे क्लिक किया तो हमें यहाँ पे सिंपल लगाना है अल्फा, और सेकेंड हमारा फिल्टर होगा बीटा। तो यहाँ पे देखिए अल्फा और बीटा लग चुका है। अल्फा हमें चाहिए मिनिमम फिफ्टीन, हमें ऐसे stocks बाय करने हैं जो मार्केट को फिफ्टीन परसेंट से बीट कर चुके हैं। अब अगला पार्ट, बीटा जीरो से लेके वन, हम ऐसे stocks देख रहे हैं जिसमें थोड़ा रिस्क भी कम है। यहाँ पे नाइन हंड्रेड फोर्टी फाइव stocks हैं, हमने स्टार्ट किया था तो फोर्टी फाइव हंड्रेड stocks थे, अब यहाँ पे नाइन हंड्रेड कुछ stocks है, वन बाय फाइव हो चुका है। अब अगला पार्ट, यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे, अल्फा बीटा लग गया है। अब मैं यहाँ पे एक और फिल्टर ऐड करने जा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए small cap, mid cap, large cap, large cap, beginners. जैसे आप लार्ज कैप पे क्लिक करोगे यहाँ पे ऐसे stocks आ जाएंगे जो लार्ज कैप कंपनीज हैं जिन्होंने, जिनका अल्फा, अल्फा मींस मार्केट को तो बीट कर रहे हैं, लेकिन इस टाइम पे उनका रिस्क करंटली मार्केट से थोड़ा कम है। तो अगर आप यहाँ पे देखिए ग्रासिम इंडस्ट्रीज, मैं टेक लेवल पे बोलता हूँ, technical analysis पे, वहाँ पे एक बहुत प्यारा कप एंड हैंडल पैटर्न बन रहा है। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न्स मिलते हैं। तो बिगनर्स ये वो stocks हैं जिसमें आप अपनी trading जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं।
और अगर आपको थोड़ा रिस्क ज़्यादा लेना है तो आप सिंपली बीटा को कर दीजिए वन की जगह 1.5। तो जब आप ये बीटा 1.5 करते हैं तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ रिस्की stocks मिलेंगे, जैसे टाटा स्टील, उसके बाद टाटा पावर। ये कुछ ऐसे stocks हैं जिसमें थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा है कंपेयर टू अदर stocks. अब मैं बात करता हूँ intraday. आपको सिंपल ये करना, आप बीटा कर दीजिए थ्री और इसका इनिशियल कर दीजिए 1.5। पहले हम 0 से 1.5 या 0 से 1 जाते थे। अब ये वो stocks हैं जो ज़्यादा एग्रेसिव हैं, जो कि intraday मूवमेंट भी दिखा रहे हैं। लेकिन अब देखिए अगर intraday stocks ढूंढने हैं तो उसमें अल्फा का कोई काम नहीं है। हमने अल्फा हटा दिया तो यहाँ पे ऐसे stocks आए जिसका बीटा बहुत हाई है और they are large cap companies. First is IndusInd Bank, only the negative overall is beginners. यहाँ पे देखिए minus eighteen is the alpha, that is the one drawback. तो अगर माइनस एटीन अल्फा है तो उसको हम लोग थोड़ा अवॉइड करते हैं, क्योंकि माइनस एटीन का मतलब है उसने मार्केट से अंडर परफॉर्म किया है eighteen percent. In this manner you will be able to find good stocks. और इसके अंदर आपको थोड़ा सा technical analysis लगाना है। मैंने पिछली वीडियो में ये बताया था how do you find stocks जिसके अंदर स्विंग ट्वेंटी परसेंट है, उसका भी वीडियो चैनल पे है। तो thank you again for the support. This is the new video for this week and in coming video I'll be talking about stop losses, how to apply a stop loss, how to trail a stop loss. Thank you everyone, and do subscribe this channel also. Thank you everyone again. All the best.